Let us discuss the concept of parallel plate capacitor. इसमें क्या है, सबसे पहले रफ वर्क देखो। मान लो मेरे पास एक मेटल प्लेट है और इसके ऊपर चार्ज दिया आपने, let this is the positive charge, तो ये मेटल प्लेट को पॉजिटिव चार्ज दिया। आपको क्या करना है, एक दूसरी मेटल प्लेट इसके आप नज़दीक लेके आओगे, तो जैसे ही दूसरी मेटल प्लेट आप इसके नज़दीक लेके आते हो, due to charging by induction, इसका जो एक सरफेस होगा that will be negative and जो अपोजिट होगा वो इक्विवेलेंट पॉजिटिव चार्ज बन जाएंगे। तो ये जो प्लेट है इसके नज़दीक वाला जो सरफेस है वहाँ पे नेगेटिव होगा और उसका जो अपोजिट है there you will get a positive charge. Anyways, so यहाँ पे बीच में आप क्या कर सकते हो, आप इंसुलेटिंग मटेरियल रख सकते हो या फिर एयर या वैक्यूम होगा तो भी चलेगा। तो अल्टीमेटली बीच में क्या बन सकता है, एक इलेक्ट्रिक फील्ड बन सकता है और जिसका कुछ वैल्यू हो सकता है। अभी हमें क्या करना है, इसको अगर और अच्छा करना है या इसका कैपेसिटी और बढ़ाना है तो यहाँ पे आप एक ग्राउंड कर दो और because of that क्या होगा, यहाँ से इलेक्ट्रॉन्स मिलके ये जो पॉजिटिव चार्ज है उसको नलीफाई कर देंगे, है ना। तो अल्टीमेटली पॉजिटिव नेगेटिव आपको बनेगा। तो अभी यहाँ पे आपको क्या कंसिडर करना है, एक एरिया, दूसरा एरिया और तीसरा एरिया, ये तीन कंसिडर करके आपको डेरिवेशन को प्रोसीड करना है। अभी यहाँ पे डेरिवेशन को प्रोसीड करने के लिए आपने वो देखा है एक्सपेरिमेंट, अ, इक्वेशन इन्फाइनाइटली लॉन्ग, अगर प्लेन शीट आपके पास है तो उसके नज़दीक अगर इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है तो कैसे निकालोगे। तो इसके लिए आपने वो डेरिवेशन किया है ऑलरेडी हम लोग ने गॉस थ्योरम का, जिसमें आपने एक ऐसा एक सिलेंडर ड्रॉ किया था, याद आया, ठीक है। और यहाँ पे सिग्मा की वैल्यू आपको एप्सिलॉन not कुछ तो मिली होगी अपॉन ए टू ए जो भी है, मतलब सिग्मा की एक वैल्यू आपने कैलकुलेट की थी यहाँ पे। तो वो जो चीज़ है हमें यहाँ पे यूटिलाइज करनी है। तो अल्टीमेटली सरफेस वन पॉजिटिव की वजह से क्या सिग्मा का वैल्यू होगा वो यूज़ करके हमें इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू निकालनी है, यहाँ पे भी निकालनी है, सेंटर में भी निकालनी है, और अल्टीमेटली जाके C Q is equal to C V होता है, तो C is equal to Q upon V, तो वो हमें कैलकुलेट करना है। तो ये जनरल आइडिया हो गया। Let's see fair work. तो सपोज मेरे पास एक पैरेलल प्लेट का सेटअप है, ये कैसे मिला, यहाँ से, मतलब ये पूरा एक्सप्लेनेशन सुनने के बाद आपके दिमाग में अभी ये पूरा आ गया। अभी इसका जो पहला प्लेट है इसको आप ऐसा इंसुलेटिंग, ऐसा एक छोटा सा बॉक्स नीचे कंसिडर कर दो, इसकी वजह से क्या होगा, चार्ज किधर फ्लो नहीं होगा, लीक नहीं होगा चार्ज का, that is the only concern. यहाँ पे इसका जो सरफेस चार्ज डेंसिटी है वो प्लस सिग्मा से रिप्रेजेंट किया है और ये जो सेकंड प्लेट है उसका surface charge density minus sigma से रिप्रेजेंट किया है। यहाँ पे तीन एरियाज के बारे में बात होगी, रीजन वन, इसको रीजन टू बोलते हैं और इसको बोलते हैं रीजन थ्री। रीजन थ्री जो है वहाँ पे आपका इलेक्ट्रिक फील्ड एग्जिस्ट कर रहा है। अभी आप यहाँ पे इंसुलेटिंग मीडियम रख सकते हो, यहाँ पे इंसुलेटिंग मीडियम, या फिर आप एयर या फिर वैक्यूम भी कंसिडर कर सकते हो। तो ये है, तो अभी बन गया मेरा बेसिक आइडिया, लेकिन ये जो दो प्लेट्स है उसके बीच में एक डिस्टेंस लेना है, let that distance is a D. अभी देखते हैं डेरिवेशन क्या है, एक्सप्लेनेशन क्या है। Let there exist two conductors. अभी जब भी यहाँ पे मैंने कीवर्ड्स लिख दिए है, एग्जाम में अगर ये क्वेश्चन दो तीन मार्क के लिए आता है तो आपको पूरा लिखना पड़ेगा। तो यहाँ पे जो कीवर्ड्स है वो आप अपने स्टेटमेंट के फॉर्म में लिखो। तो अभी आपको ये स्किल आना चाहिए, because ये जो चीज़ है ना ये आप अपने लैंग्वेज में लिख सकते हो। प्रोवाइडेड मैथमेटिक्स का जो पार्ट है वो भी आपको अपने लैंग्वेज में लिखने आना चाहिए। अदरवाइज ऐसे होगा कि आप मगअप कर रहे हो चीज़ों को विदाउट अंडरस्टैंडिंग। सो अंडरस्टैंडिंग के साथ जब भी आप लिखना स्टार्ट करोगे, ये जो बड़े बड़े डेरिवेशंस मैं बोर्ड पे लिखता हूँ ना, मैं कुछ भी याद नहीं कर रहा हूँ, अपने आप आ जाता है वो। सो ये क्यों आ रहा है? Because of practice, है ना। और बहुत सारे बच्चों को सिखाने के बाद अल्टीमेटली अपने कॉन्सेप्ट क्लियर होते जाते हैं, आइडिया दिमाग में आ जाता है। तो सेम चीज़ आपको करनी है, एक बार मुझसे सीख लो, रिपीट करो, जितना रिपीटेशन करते जाओगे अपने आप दिमाग के द्वार आपके खुलने वाले हैं। Anyways, so let us consider two conductors parallel to each other which are separated by insulating material. So here यहाँ पे एक फर्स्ट प्लेट जो है मेरी उसको हम लोग ने इंसुलेट कर दिया है और जो सेकंड है उसको आप ग्राउंड कर रहे हो, सो that हमें पूरा का पूरा नेगेटिव चार्ज दूसरे प्लेट के ऊपर मिल जाए। ओके, सो फर्स्ट प्लेट जो है उसके ऊपर जो टोटल चार्ज है वो प्लस क्यू से रिप्रेजेंट किया है और जो सेकंड है वहाँ पे इंड्यूस्ड हो रहा है charge minus Q. So certainly इसकी जो सरफेस चार्ज डेंसिटी है सिग्मा वन और यहाँ पे जो सरफेस चार्ज डेंसिटी है इसको आप सिग्मा टू के नाम से बोल सकते हो। सिग्मा वन क्या है? पॉजिटिव, सिग्मा टू क्या है? नेगेटिव। ये हो गया मेरा एक्सप्लेनेशन का फर्स्ट दो पॉइंट्स। अभी देखते हैं नेक्स्ट। फर्स्ट जो प्लेट है आपकी उसका जो सरफेस चार्ज डेंसिटी है plus sigma is given by Q upon epsilon naught, है ना। सो ये पहले प्लेट के लिए Q upon epsilon naught. Similarly अब अगर हम लोग सेकेंड प्लेट देखते हैं तो उसके लिए sigma is equal to negative which is given by minus Q upon A. Negative charge है इसके लिए चार्ज के ऊपर से सिग्मा की वैल्यू पॉजिटिव या नेगेटिव बनती है। Anyways for first and third second region, तो पहला और सेकंड रीजन अगर आप कंसिडर करते हो तो ई की वैल्यू क्या होगी? Sigma upon two epsilon naught minus sigma upon two epsilon naught. तो ये ई वन ई टू की वैल्यूज आप सब्स्टिट्यूट कर रहे हो तो अल्टीमेटली आपको जो भी मिल रहा है वो sigma upon two epsilon minus sigma upon two epsilon naught, एक पॉजिटिव दूसरा negative. So ultimately answer is zero, क्योंकि जो पैरेलल प्लेट है यहाँ पे तो उसकी value sigma upon two epsilon naught के बराबर होती है। सो रीजन थ्री अगर आप देखते हो तो वहां पे क्या होगा, एक इलेक्ट्रिक फील्ड आपका ये डायरेक्शन में, दूसरा अपोजिट डायरेक्शन में, अल्टीमेटली सेंटर में जो भी होगा that will be addition summation. So यहाँ पे देखो sigma upon two epsilon naught plus Q आया because equal opposite है, एक ही डायरेक्शन में दोनों मिल रहे हैं। So sigma upon two epsilon naught. So इसको सॉल्व करोगे तो सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन not बन गया। सो सिग्मा के जगह पे क्या सब्स्टिट्यूट कर सकते हो, क्यू अपॉन एप्सिलॉन not, है ना। तो सिग्मा के जगह पे आपने ये चीज सब्स्टिट्यूट कर दी। सो ई की वैल्यू होगी Q upon A epsilon naught. ये बन गया मेरा इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू दो प्लेट्स के बीच में जो भी है वो। अभी हमें क्या करना है, ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड है ये लोकलाइज्ड है दो प्लेट्स के बीच में। सो वी की वैल्यू क्या होती है, ई इंटू डी। कैसे, कैसे पता चला इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है, one upon four pi epsilon naught Q upon R square, ऐसा कुछ होता है ना। तो इसको ही one upon four pi epsilon naught Q upon R upon R करते हो तो यहाँ पे ई की वैल्यू क्या हो सकती है? वी अपॉन आर के बराबर होगी। तो इसका मतलब वी की वैल्यू क्या होगी? ई इंटू आर के बराबर है, है ना। ये सिंपल चीजें रीअरेंज किया है हमने। तो आर मतलब क्या है? डिस्टेंस, ई क्या है? Electric field intensity. So V is E into D. So E की वैल्यू सब्स्टिट्यूट करते हैं यहाँ पे, तो ई की वैल्यू क्या है? Sigma upon epsilon into D और Q upon A epsilon naught A into D. तो ये बन गई वी की वैल्यू। हमें निकालना क्या है? हमें कैपेसिटी निकालनी है, तो निकाल सकते हैं क्या? Answer is yes. So we know that C is equal to Q upon V. So ultimately V के जगह पे क्या सब्स्टिट्यूट कर सकते हो? Q D upon epsilon naught A, Q Q will get cancel, तो बचेगा क्या? Epsilon naught A upon D. तो ultimately capacitor is equal to epsilon naught A upon D. So यहाँ पे ब्रैकेट में क्या लिखोगे? Required equation of capacitor for parallel plate capacitance. तो ये बन गया मेरा equation. Got the concept? Very good. तो अभी let's have a quick recap. Parallel plate capacitor के लिए क्या किया? दो पैरेलल प्लेट्स कंसिडर किए, एक के ऊपर पॉजिटिव है, दूसरे के ऊपर नेगेटिव, पॉजिटिव है, पॉजिटिव को ग्राउंड के साथ कनेक्ट करो, तो यहाँ पे पॉजिटिव और नेगेटिव बनेगा, पहले का सिग्मा वन, दूसरे का सिग्मा टू, ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव। आपने क्या किया यहाँ पे, आपने ई की वैल्यू कैलकुलेट की फर्स्ट एंड सेकंड रीजन के लिए, थर्ड रीजन के लिए ऐड हो जाता है तो sigma upon two epsilon naught plus sigma upon two epsilon naught sigma upon epsilon naught Q upon A epsilon naught V is equal to into D substitute करो, C is equal to epsilon naught A into upon D. तो ये था क्विक।